आज के विषय है सगुण भक्ति धारा के प्रमुख कवि, रचनाएं और उनकी विशेषताएं। इस वीडियो में सौ अति महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को सम्मिलित किया गया है, जिसमें सगुण भक्ति धारा के सारे बिंदुओं और तथ्यों को प्रस्तुत किया गया है। तो पहला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल का निर्धारण कब से कब तक किया है? तो सही उत्तर है संवत तेरह सौ पचहत्तर से संवत सत्रह सौ तक। दूसरा प्रश्न है, डॉक्टर नगेंद्र ने भक्ति काल की समय सीमा क्या मानी है? तो सही उत्तर है तेरह सौ पचास ईस्वी से सोलह सौ पचास ईस्वी तक। तीसरा प्रश्न है, राम भक्ति काव्य धारा के आदि प्रवर्तक हैं? तो सही उत्तर है रामानंद। चौथा प्रश्न है, रामाश्रय शाखा या राम भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं? तो यहाँ पर सही उत्तर होगा तुलसीदास। सगुण भक्ति धारा के दो शाखाएं हैं, रामाश्रय शाखा और कृष्णाश्रय शाखा, जिसे राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा कहा गया है। पांचवा प्रश्न है, sagun bhakti kavya में राम व कृष्ण को निम्नलिखित में किसका अवतार माना गया है? तो सही उत्तर होगा विष्णु। वैष्णव भक्ति किससे संबंधित हैं? तो सही उत्तर होगा यहाँ पर भागवत धर्म। सातवां प्रश्न है, वैष्णव मत के प्रचार प्रसार में किसका योगदान है? तो सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी, यानी रामानुजाचार्य, विष्णु स्वामी, वल्लभाचार्य, ये सारे वैष्णव मत के प्रचार प्रसार में अहम भूमिका का निर्वहन किए हैं। आठवां प्रश्न है, तुलसीदास राम भक्ति काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं, निम्नलिखित में उनकी कौन सी रचना नहीं है? तो यहाँ पर होगा कृष्णावली, सही उत्तर होगा। रामाज्ञा प्रश्न, रामचरितमानस, विनय पत्रिका उनकी रचनाएं हैं और कृष्णावली इनकी रचना नहीं है। नौवां प्रश्न है, तुलसीदास की माता का क्या नाम था? तुलसीदास की माता का नाम हुलसी है और उनकी पत्नी का नाम है रत्नावली, रत्नावली और उनके पिता का नाम है आत्मा राम दुबे, आत्मा राम दुबे। ग्यारहवां प्रश्न है, राम के प्रति तुलसी की भक्ति किस प्रकार की है? तो सही उत्तर होगा दास्य भाव की। मीरा की जो भक्ति भावना कृष्ण के प्रति वह माधुर्य भाव की है और सूरदास का कृष्ण के प्रति जो भक्ति भावना है वह सखा भाव की है। बारहवां प्रश्न है, राम भक्ति काव्य का दार्शनिक आधार है? तो सही उत्तर होगा विशिष्ट अद्वैतवाद। प्रश्न है, रामचरितमानस में तुलसीदास ने निम्नलिखित में से किसका समन्वय प्रस्तुत किया है? तो सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। निर्गुण सगुण का समन्वय है, ज्ञान भक्ति का समन्वय है, गृहस्थ और वैराग्य का समन्वय है।
चौदहवां प्रश्न है, तुलसी का सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है, यह कथन किस विद्वान का है? यह अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह बहुत सारे परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो सही उत्तर होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। पंद्रहवां प्रश्न है, रामचरितमानस की भाषा क्या है? तो सही उत्तर होगा अवधी। तुलसीदास की अन्य रचनाएं हैं रामचरितमानस के अलावा गीतावली, कवितावली, विनय पत्रिका, जानकी मंगल, दुहावली, वरवे रामायण, कृष्ण गीतावली, रामलाला नहछु। सोलहवां प्रश्न है, तुलसीदास की ब्रज भाषा में लिखित रचना है? तो सही उत्तर होगा उपर्युक्त दोनों। विनय पत्रिका और कवितावली ब्रज भाषा में लिखा गया है, जबकि रामचरितमानस अवधी भाषा में लिखा गया है। प्रश्न है, रामचरितमानस का काव्य रूप क्या है? तो सही उत्तर होगा महाकाव्य। प्रश्न है, रामचरितमानस में मुख्य रूप से किस छंद का प्रयोग हुआ है? तो सही उत्तर है दोहा चौपाई। उन्नीसवां प्रश्न है, तुलसी के काव्य में वह कौन सी विशेषता है जिसके कारण रामचंद्र शुक्ल ने उन्हें भक्ति काल का सर्वश्रेष्ठ कवि घोषित किया है? तो सही उत्तर होगा लोकमंगल की साधना। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी काव्य प्रवृत्ति राम भक्ति काव्य में नहीं है? तो सही उत्तर होगा राम सीता का श्रृंगारी वर्णन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन राम भक्ति काव्य धारा का कवि नहीं है? तो सही उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं, यानी राम भक्ति काव्य धारा के कवि हैं अग्रदास, नाभादास, ईश्वरदास। बाईसवां प्रश्न है, तुलसीदास की किस रचना में राम के प्रति दैन्य भाव चरम उत्कर्ष रूप में व्यक्त हुई है? तो सही उत्तर होगा विनय पत्रिका। है, तुलसीदास के राम व्यक्तित्व में वह कौन सी विशेषता है जो सूर्य के कृष्ण में नहीं है? तो सही उत्तर होगा मर्यादा पुरुषोत्तम। भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो। यह कथन किसके संदर्भ में कहा गया है? सही उत्तर होगा तुलसी की समन्वय चेष्टा। पच्चीसवां प्रश्न है, रामचरितमानस के बाद राम काव्य परंपरा में कौन सा ग्रंथ उल्लेखनीय है? तो सही उत्तर है रामचंद्रिका या केशवदास द्वारा रचित रचना है। सत्ताईसवां प्रश्न है, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? तो सही उत्तर होगा सात। अट्ठाईसवां प्रश्न है, आरती की जय हनुमान लला की, दुष्ट दलन रघुनाथ कला की, हनुमान स्तुति की इस पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो सही उत्तर होगा रामानंद।
अधिकतर विद्यार्थी इसे तुलसीदास को मानते हैं, लेकिन सही उत्तर होगा रामानंद। उनतीसवां प्रश्न है, लाज न लागत आपको दौरे आयहु साथ, धिक धिक ऐसे प्रेम को कहा कहूँ मैं नाथ, यह पंक्ति किस संदर्भ में है? तो सही उत्तर होगा तुलसी का पत्नी मोह। रत्नावली उनकी पत्नी का नाम है, जो तुलसीदास को यह पंक्ति कहा है। तीसवां प्रश्न है, अब लौ नसानी अब न नसहों, यह पंक्ति तुलसी की किस रचना की है? तो सही उत्तर होगा विनय पत्रिका। अगला प्रश्न है, विशिष्ट अद्वैत के प्रतिपादक आचार्य कौन थे? तो सही उत्तर है रामानुजाचार्य। तीसवां प्रश्न है, पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक आचार्य कौन थे? तो सही उत्तर है वल्लभाचार्य। अगला प्रश्न है, द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन थे? तो सही उत्तर है मध्वाचार्य। शुद्ध अद्वैत सिद्धांत के प्रतिपादक आचार्य कौन थे? तो सही उत्तर होगा वल्लभाचार्य। पैंतीसवां प्रश्न है, द्वैत अद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन थे? तो सही उत्तर है निम्बार्काचार्य। छत्तीसवां प्रश्न है, सखी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो सही उत्तर होगा स्वामी हरिदास। अगला प्रश्न है, बांग्ला भाषा में रचित राम कथा का नाम क्या है? तो सही उत्तर है कृतिवासी रामायण। अगला प्रश्न है, ईश्वर अंश जीव अविनाशी पंक्ति का क्या अर्थ है? तो सही उत्तर है जीव ब्रह्म का ही अंश है। उनतालीसवां प्रश्न है, कवितावली का मुख्य छंद है? तो सही उत्तर है कवित सवैया। चालीसवां प्रश्न है, तुलसी का जन्म बांदा जिला के किस ग्राम में हुआ था? सही उत्तर है राजापुर। इकतालीसवां प्रश्न है, तुलसीदास ने अपने अभावग्रस्त बचपन का उल्लेख किस रचना में किया है? तो सही उत्तर है कवितावली। बयालीसवां प्रश्न है, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ की थी? सही उत्तर है संवत सोलह सौ इकतीस। तुलसीदास शीर्षक से किस आधुनिक कवि ने तुलसीदास के व्यक्तित्व पर लंबी कविता लिखी है? सही उत्तर है निराला, यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। चौवालीसवां प्रश्न है, कविता करके तुलसी न लसे, कविता लसी पा तुलसी की कला, यह उक्ति किसकी है? यह उक्ति अयोध्या से उपाध्याय की है। पैंतालीसवां प्रश्न है, स्वयं को सीता की सखी मानकर रसपूर्ण काव्य रचना करने वाले कवि कौन हैं? तो सही उत्तर होगा अग्रदास। है राम भक्ति परंपरा में रसिक संप्रदाय के प्रवर्तक हैं अग्रदास। सैंतालीसवां प्रश्न है, तुलसीदास ने अपनी शारीरिक पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए किसकी स्तुति में काव्य रचना की थी? तो सही उत्तर है हनुमान। अड़तालीसवां प्रश्न है, तुलसीदास को कलिकाल का वाल्मीकि किसने कहा है?
सही उत्तर है नाभादास। रामकथा के आधुनिक व्याख्याकार के रूप में सर्वप्रसिद्ध हैं राम किंकर उपाध्याय। पचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन कवि विठलनाथ का शिष्य है? सही उत्तर है उपरोक्त सभी। गोविंद स्वामी, क्षीत स्वामी, नंददास विठलनाथ के शिष्य हैं। अगला प्रश्न है, रामकथा काव्य परंपरा का शोधपूर्ण अध्ययन करने वाले प्रमुख आधुनिक विद्वान कौन हैं? सही उत्तर है फादर कामिल बुल्के। कृष्ण भक्ति काव्य में कृष्ण के किस रूप की प्रधानता है? सही उत्तर है ए और बी दोनों, यानी लोकरक्षक और लोकरंजन। सही उत्तर है मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में राम की प्रधानता है। निम्नलिखित में कौन सा संप्रदाय कृष्ण भक्ति से संबंधित है? तो सही उत्तर है उपरोक्त सभी, यानी वल्लभ संप्रदाय, निम्बार्क संप्रदाय, हरिदासी संप्रदाय, ये सारे कृष्ण संप्रदाय से संबंधित हैं। पचपनवा प्रश्न है, पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक हैं। सही उत्तर है वल्लभाचार्य। अगला प्रश्न है, पुष्टि मार्ग का दार्शनिक आधार क्या है? सही उत्तर है शुद्ध अद्वैत। अगला प्रश्न है, कृष्ण भक्ति साहित्य में मुख्य कवि कौन है? तो सही उत्तर है सूरदास। अष्टछाप के कवि किस संप्रदाय से संबंधित हैं? तो सही उत्तर है वल्लभ संप्रदाय। अष्टछाप कवियों में कौन वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं है? तो सही उत्तर है यहाँ पर नंददास। अष्टछाप जिसे अष्टसखा कहा गया है, गोस्वामी विठलनाथ ने जिन कवियों को आशीर्वाद दिया वे अष्टछाप कवि कहलाए। अष्टछाप कवियों में वल्लभाचार्य के चार शिष्य हैं, जिसमें पहला है सूरदास, परमा, इसके बाद परमानंद दास, कृष्णदास, कुंभन दास। और अष्टछाप कवियों में गोस्वामी विठलनाथ के चार शिष्य हैं। पांचवा गोविंद स्वामी, छठा क्षीत स्वामी, सातवां चतुर्भुज दास और आठवां अंतिम है नंददास। तो अष्टछाप कवियों से बहुत सारे प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, बहुत यह इम्पोर्टेंट है, वीवीआई है, इसे ध्यान में रखेंगे और इसका अभ्यास कर लेंगे। साठवां प्रश्न है, कृष्ण की कृष्ण की लीला वर्णन में किस भक्ति भाव की प्रधानता है? तो सही उत्तर है यहाँ पर माधुर्य भाव की प्रधानता है। अगला प्रश्न है, कृष्ण भक्ति काव्य में कथा का मूल स्रोत क्या है? तो सही उत्तर है यहाँ पर श्रीमद् भागवत। अगला प्रश्न है, कृष्ण भक्ति काव्य में वर्णित भ्रमर गीत का क्या अर्थ है? तो सही उत्तर है यहाँ पर भ्रमर को माध्यम बनाकर लिखे गए गीत। भ्रमर गीत में गोपियाँ किससे तर्क वितर्क करती हैं? तो सही उत्तर है यहाँ पर उद्धव। अगला प्रश्न है, सूर्य के भ्रमर गीत के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है?
तो सही उत्तर होगा यहाँ पर इसमें प्रेम पर ज्ञान की विजय हुई है। यह कथन असत्य है, जबकि ज्ञान पर प्रेम की विजय हुई है। इसमें सगुण निर्गुण की तर्कपूर्ण चर्चा की गई है। यह उपालंब भावना से पूर्ण है। गोपियों का एकनिष्ठ प्रेम है। अगला प्रश्न है, पुष्टि मार्गीय भक्ति में पुष्टि का क्या अर्थ है? तो सही उत्तर है भगवत कृपा। अगला प्रश्न है, सूरदास मातृ हृदय का चित्र खींचने में अपनी सानी नहीं रखते। हजारी प्रसाद द्विवेदी का यह कथन किसके संदर्भ में है? तो सही उत्तर होगा यहाँ पर वात्सल्य वर्णन। अगला प्रश्न है, सूरदास वात्सल्य रस के एक छत्र सम्राट हैं, यह कथन किसका है? तो सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल। कृष्ण भक्ति काव्य की भाषा क्या है? तो कृष्ण भक्ति काव्य की भाषा है ब्रज। सूर की वाग वैदग्धता अथवा उक्ति वैचित्र्य का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण किस प्रसंग में मिलता है? तो सही उत्तर है उद्धव गोपी संवाद। कृष्ण भक्ति काव्य में वर्णित भ्रमर गीत का मुख्य प्रतिपाद्य क्या है, मुख्य विषय क्या है? तो सही उत्तर होगा यहाँ पर सगुण उपासना की प्रतिष्ठा। इकहत्तरवां प्रश्न है, कौन सी विशेषता सूर्य के भ्रमर गीत में नहीं है? तो सही उत्तर होगा यशोदा का वात्सल्य प्रेम। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई, यह पंक्ति किस कृष्ण भक्त कवि की है? सही उत्तर है मीराबाई। प्रश्न है, रसखान का मूल नाम क्या है? रसखान का मूल नाम सैयद इब्राहिम है, जो कृष्ण भक्ति से संबंधित उन्होंने काव्य रचना की है। सूरदास का जन्म स्थान कहाँ है? सही उत्तर है सीही। पचहत्तरवां प्रश्न है, सूरदास की जन्म तिथि क्या है? तो सही उत्तर है सन चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न है, पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, सो जाको कछु लेना होए सो लेऊ। गोस्वामी विठलनाथ का यह प्रसिद्ध कथन किस संदर्भ में है? सही उत्तर है सूरदास के निधन पर। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज कहा गया है। अगला प्रश्न है, कौन सी रचना सूरदास की नहीं है? सही उत्तर है कृष्ण लहरी। सूरसागर, साहित्य लहरी, सूरसारावली सूरदास की रचनाएं हैं। अठहत्तरवां प्रश्न है, सूरदास ने सूरसागर की रचना में किस ग्रंथ को आधार बनाया है? तो सही उत्तर है भागवत पुराण। अगला प्रश्न है, भक्तन को कहा सिकरी सो काम, आवत जात पन्हैया टूटी बिसरी गयो हरि नाम। यह पंक्ति किस कवि की है? यह पंक्ति कुंभन दास की है। किसे कृष्ण भक्त कवि के पद सुनकर अकबर ने उसे अपने दरबार फतेहपुर सीकरी आमंत्रित किया था? तो सही उत्तर है कुंभन दास।
कृष्ण भक्ति काव्य परंपरा में काव्य सौंदर्य की दृष्टि से सूरदास के बाद किस कवि का स्थान माना जाता है? तो सही उत्तर है नंददास। नंददास की कौन सी रचना नहीं है? सही उत्तर है ब्रज विहार। रूपमंजरी, रसमंजरी, रास पंचाध्यायी नंददास की ये तीनों रचनाएं हैं। राधा वल्लभ संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? राधा वल्लभ के संस्थापक हैं हित हरिवंश। सूरसागर का सबसे मर्मस्पर्शी और वैदग्ध्यपूर्ण प्रसंग कौन सा है? सही उत्तर है भ्रमर गीत प्रसंग, जिसमें गोपियां उद्धव से संवाद करती हैं। आधुनिक काल के किस कवि ने भ्रमर गीत को आधार बनाकर उद्धव शतक की रचना की है? सही उत्तर है जगन्नाथ दास रत्नाकर। पांचवा प्रश्न है, आचार्य विट्ठल ने किस कवि के लिए पुष्टि मार्ग का जहाज की उपमा दी है? तो सही उत्तर है सूरदास। किस कृष्ण भक्त कवि को जड़िया की उपाधि मिली? तो सही उत्तर है नंददास। सूरसागर में कुल कितने स्कंद हैं? सही उत्तर है बारह। प्रश्न है, मीराबाई ने किसे अपना गुरु स्वीकार किया है? तो मीराबाई के गुरु हैं रैदास, जिन्हें रविदास भी कहा जाता है। मीराबाई का विवाह किससे हुआ था? तो मीराबाई का विवाह भोजराज से हुआ। मीराबाई की जो रचनाएं हैं, गीत गोविंद टीका, नरसी जी का मायरा, राग सोरठा, राग गोविंद। अगला प्रश्न है, प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है? प्रेम वाटिका के रचनाकार रस खान है। रस खान है। आधुनिक काल में किस कवि ने कृष्णायन नामक रचना अवधी भाषा में की है? तो सही उत्तर होगा द्वारिका प्रसाद मिश्र। तमिल में रचित कंब रामायण की रचना किसने की? सही उत्तर है कंबन। साकेत किसकी रचना है? साकेत मैथिली शरण गुप्त की रचना है। अगला प्रश्न है, सुदामा चरित के रचनाकार कौन है? सुदामा चरित के रचनाकार हैं नरोत्तम दास। दास की कौन सी रचना है? सही उत्तर है रामचंद्रिका। अगला प्रश्न है, अष्टयाम और भक्तमाल के कवि कौन हैं? तो सही उत्तर है नाभादास। है भरत मिलाप और सत्यवती कथा के रचनाकार कौन है? तो सही उत्तर है ईश्वरदास।
अगला प्रश्न है, मराठी में एकनाथ ने किस पुस्तक की रचना की है? मराठी में एकनाथ ने भावार्थ रामायण की रचना की है। दान लीला और कीर्तनावली के रचनाकार कौन है? सही उत्तर है चतुर्भुज दास। तो इस वीडियो में जितने प्रश्न जो शामिल किया गए हैं, सौ जो एमसीक्यू है, ये आपकी परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है, इसका निश्चित रूप से आप अभ्यास कर लें। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। हमें सपोर्ट करने के लिए hindi parakh को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। नमस्कार।